आज हमारे साथ मौचूद है छतरपूर जिले की रीता गौतम जी जिनकी उम्रावी सिर्फ 26 साल है और वो पढ़ाई के साथ साथ बच्चियों को पुलिस की ट्रेनिंग भी देती हैं यह जिन बच्चियों को ट्रेनिंग देती हैं वो बच्ची बारमी के बाद यहां आकर ट् करती थे तो मुझे भी लगता था मैं भी कुछ करूं मेरे पैरेंस से गाउंगर के थे मुझे ज्यादा पढ़ाने की ज्यादा मतलब हो नहीं थी मैंने भी दस्वी पास किया था बीच मेरी पढ़ाई छूट गई थी कुछ पैसों के कारण घर किस्तितियां के कारण मैंने थोड़ा सपोर्ट मेरे मामा जी का रहा फिर बीच में नहीं रहा तो मेरा फिर परसनल ही रहा फिर मुझे कहीं से पैसे नहीं मिलते थे तो मेरा खर्चा नहीं चलता था तो फिर मैंने सोचा कि निसुल के कहां से करूं तो फिर मैंने स्टार्ट कर दिया ट्रेनिंग देना मेरे पाद दोथ पैसे आएंगे तो मैं खुद भी अपनी पढ़ाई कर सकोंगे और आगे बढ़ सकोंगे जब आप नहीं पैसे नहीं रहते थे मेरे मम्मी पापा के पाद इसनी फीस नहीं थी कि वह बाहर जा कि कहीं पढ़ा सके हमें लोगों करना आएंगे लोग तो बहुत मinação करते दो लड़ी कि यह बाहर जाएगी लोग क्या कहेंगे लेकिन मैं ने मम्मी पापा को समझाया है लोगों की चक्कर में ना पड़ो लोग तो कुछ यू-पी पूलीस का हो रहा है, तो इसमें गोला होता है तो अपना चार के लोग और मतलब जयादा ह逗 मदलब शाथ को न लगॉट ऐसाना हौबिए उसमें गोला की मतलब से रहता है मतलब एक गोला फेक ना पड़ता है मतलब यूपी में अलग है और अभी जो एंपी का है तो उसमें तेज दिसंबल कुछ मंगा रहा है जम्प और गोला भी ऐसा ही है मतलब 16 होला लग बग बच्चे फॉर्म तो भर देते हैं सौक में बट उनको यह नहीं पता है कि मतलब कि ह यह जम्प किती है उसमें क्या प्रोसेस है तो ऐसे बहुत सारे फॉर्म डल जाते हैं तो मेरा काम यह है जादा मेरा काम गाइडलैन देना रहता है कि दिए दौर तो सब本म लेर सब्ले लोग लेते हैं के उपन और जो गाइडलाइन दौरता आप की भासा?